बलायों जिले की दाता गंच मंडी में करीब डेड़ करोड उपय का गेहूं घोटाला सामने आया है गेहूं क्राय केंदर पर गेहूं की खरीद तो दिखाई गई लेकिन सरकारी गोदाम तक गेहूं नहीं पहुंचा मामला सामने आने के बाद से हडकम मचा है जिलादिकारी ने इस मामले में केंदर परभारी और ठेकेदार समेत चार लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराया है तो वहां अभेज करके भी से ही गायर कर लेगा है यह सिकायाथ मुदी तो इसके जयाज के लिए एवियम फाइनेंस के विस्ता में बने एक कमिटी बनाएगा और जयाज करके इन सब के खियाब कारवाई की जयाएगा और फाईयाब दर्ज करा करके इनको सब्सक्र जिल इसके साथ ही जिले के दूसरे गेहूं क्राय केंद्रों की जाँच भी कराई जा रही है जाँच के बाद घुटाले की रकम और बढ़ने की संभावना जताई जा रही है बदायों से राहुल सकसेना की रिपोर्ट पंजाब केसरी टीवी कर दो